क्या भारतीय बैंक और LIC ये सारा Adani का जो इशू चल रहा है उसकी वजह से सचमुच प्रॉब्लम में है, और अगर प्रॉब्लम में है तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम में है, और इनके लिए आगे और क्या सबसे बड़ी रिस्क है। तीन बड़ी रिस्क हैं जो मैं इसमें बात करूंगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं LIC और फिर जो भारतीय बैंक है उसके बारे में बात करेंगे, जो भी चाहे वो वो मतलब private सेक्टर के हों या जो public सेक्टर के, उनकी बात करेंगे। और फिर हम इसमें सबसे बड़ी रिस्क क्या है Adani के लिए, बैंक्स के लिए और LIC के लिए, उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने LIC की। LIC जो है वो लोगों से प्रीमियम लेती है और उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो डेट में इन्वेस्ट करती है, यानी गवर्नमेंट के बॉन्ड्स वगैरह में। लेकिन कुछ हिस्सा वो अपना स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करती है, इक्विटी में। उसमें से जो इक्विटी में जितना हिस्सा इन्वेस्ट करती है उसमें से आठ परसेंट जो है वो हिस्सा उनका Adani की जो कंपनीज हैं, जो लिस्टेड कंपनीज हैं, उनमें इन्वेस्टेड है, एट परसेंट, जो कि काफ़ी मतलब बड़ा हिस्सा है। आप अगर और सारी कंपनी से कंपेयर करें तो ये सेकंड नंबर पे आता है, इतना बड़ा जो है वो शेयर है, एट परसेंट शेयर है उसका। और ये इन्वेस्टमेंट जो है वो बहत्तर हज़ार करोड़ से गिर कर और पचपन हज़ार करोड़ रुपए पे आ गया है पिछले दो दिन में। यानी कि पिछले दो दिन में Adani की कंपनी की वजह से आठ परसेंट जो उसका इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू सोलह सौ करोड़ यानी एक हज़ार छः सौ करोड़ रुपए से गिर गई है। तो इसमें LIC ने जो है वो एक हज़ार छः सौ करोड़ का लॉस उठाया है पिछले दो दिन में, जो कि एक बहुत बड़ा लॉस है। और ये सिर्फ जो LIC ने जिन कंपनीज के शेयर खरीदे हैं उन शेयर्स की कीमत गिरने की वजह से है, ये पहला लॉस है। और दूसरा जो लॉस है वो है वो कि दो दिन में LIC का शेयर खुद का जो है वो 5.2 परसेंट या पाँच परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा वो गिर गया है। लेकिन उसकी वजह से क्या इमीडिएटली कोई प्रॉब्लम है? नहीं, उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा गिर के थोड़ा सा उठ भी सकता है, वो कोई इशू नहीं है। लेकिन इशू है कि Adani के जो शेयर गिरे हैं उसमें सोलह सौ करोड़ रुपए आ, उनका जा चुका है और उसके बावजूद भी उन्होंने एफपीओ में फिर से अप्लाई किया है। तो <clears throat> ये थोड़ी सी एक रिस्क है जो LIC के शेयर को और नीचे ला सकती है। तो अगर आने वाले दिनों में अगर Adani का शेयर और नीचे गिरता है तो LIC का इन्वेस्टमेंट जो है वो नीचे गिरेगा और उसकी वजह से LIC का शेयर भी जो है वो नीचे गिर सकता है अगर Adani का शेयर गिरते हैं तो। ठीक है, तो ये हो गई बात LIC की। अब बात करते हैं भारतीय बैंकों की। भारतीय बैंकों की हालत जो है वो ज़्यादा ख़राब नहीं है, ज़्यादा रिस्क नहीं है, वो सिर्फ नेगेटिव सेंटीमेंट बन गया है मार्केट में, उसकी वजह से जो है ये सारे शेयर पाँच पाँच छः छः परसेंट जो है वो गिर रहे हैं। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा ध्यान से समझें, देखिए सारी Adani कंपनी ने मिला के जितना लोन उठाया हुआ है मार्केट से, उसमें से चालीस परसेंट लोन जो है वो भारतीय बैंकों से लिया गया है और साठ परसेंट लोन जो है वो भारत के बाहर की कंपनीज या बैंक उनसे लिया गया है अलग-अलग तरीके से।
तो पहली बात तो जितना लोन लिया है, अब वो लोन कितना है आप इसे देखिए कि वो सारा लोन लेने के लिए प्रमोटर्स ने अपना अप्रॉक्सीमेटली चार परसेंट हिस्सा, फोर परसेंट हिस्सा प्लेज किया हुआ है। तो अभी जितना वैल्यूएशन है उसका बहुत कम हिस्सा, यानी सिर्फ चार परसेंट हिस्सा प्लेज है। तो यानी कि लोन अप्रॉक्सीमेटली होगा उनके तीन या चार परसेंट के बीच का जो रेशो बनता है उसमें, और वो लोन प्राइस नीचे जाने से रिस्क में आ सकता है। लेकिन जैसा मैंने दूसरे वीडियो में बताया, आ, वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिलेगा कि अगर प्राइस बहुत ज़्यादा गिरता है तो बैंक जो है वो Adani Group को बोलेंगे कि या तो पैसा जमा करवाओ या और शेयर गिरवी रखवाओ। तो पैसा जमा करवाना शायद अभी वैसे भी थोड़ा सा लिक्विडिटी क्रंच आ रहा है क्योंकि प्राइस गिर रहा है, तो उसको प्राइस को ऊपर रखने के लिए शायद और इन्वेस्टमेंट लगे। लेकिन क्योंकि जो है Adani के ही फैमिली मेंबर्स या प्रमोटर्स के पास लगभग पचहत्तर परसेंट सारी कंपनियों का मोटा-मोटा मिला के है, तो और शेयर वो प्लेज करने को दे सकते हैं। तो बैंकों की तरफ से मार्जिन का इशू नहीं आएगा, जितनी रिक्वायरमेंट होगी मुझे लगता है कि Adani Group उतने शेयर्स और जो है गिरवी रख सकता है, तो बैंकों का इशू नहीं आएगा। लेकिन अगर शेयर जो गिरवी रखे जाते हैं उनका नंबर बढ़ता है तो मार्केट में उन स्टॉक्स का सेंटीमेंट थोड़ा सा नेगेटिव होता है, तो इसकी वजह से Adani के शेयर थोड़े से नेगेटिव सेंटीमेंट में जा सकते हैं ऑलरेडी अगर ये इशू आता है तो। अब बात करें कि क्या बैंकों का इन्वेस्टमेंट, जैसे मैंने बताया कि जितना उन्होंने लोन लिया उसका सिर्फ चालीस परसेंट जो है वो इंडियंस बैंक में है, और वो भी बैंक्स में इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है कि किसी भी एक बैंक की लोन बुक, चाहे आप SBI की बात करें, चाहे ICICI की बात करें, चाहे और बैंकों की बात करें, किसी भी एक बैंक की लोन बुक का एक परसेंट से ज़्यादा हिस्सा नहीं है। हर बैंक का ये एक परसेंट से कम हिस्सा ही है लोन बुक का। तो अगर कंपनी पूरी डूब भी जाए तो बैंक का जो लोन बुक है पूरी डूब जाए तो भी एक परसेंट से ज़्यादा का नुकसान किसी बैंक को नहीं है। तो ये सिर्फ जो प्राइस गिर रहे हैं वो गिर रहे हैं सेंटीमेंट की वजह से। तो बैंकों की तरफ से रिस्क नहीं है। जो उन्होंने लोन दिया है उसके लिए Adani और शेयर्स भी दे सकता है क्योंकि उनके पास बहुत शेयर्स हैं, तो और शेयर्स भी दे सकते हैं। मतलब पचास परसेंट भी गिर जाए तो भी Adani के पास इतने शेयर हैं कि वो दे के और वो बैंक के मार्जिन कॉल्स को वो इक्वल कर सकता है। तो वहां से आपको रिस्क का चांस नहीं है। तो रिस्क का सबसे बड़ा चांस कहाँ है? रिस्क का सबसे बड़ा चांस है जो कल न्यूज आई थी एमएससीआई की। एमएससीआई के जो उनका स्टैंडर्ड इंडेक्स है उसमें जो Adani की नौ कंपनियां हैं जो लिस्टेड हैं उनमें से आठ कंपनियां, आई थिंक Adani विल्मर नहीं है शायद, उसको छोड़ के आठ कंपनियां जो है वो एमएससीआई के स्टैंडर्ड इंडेक्स में है। और अभी कल जो है वो एमएससीआई ने Adani Group को नोटिस भेजा है कि हमें इसका फीडबैक दो, हमें समझाओ कि क्या इशू हो रहा है और क्या ये सही है या गलत है।
अगर Adani पूरा प्रूफ वगैरह सब इंफॉर्मेशन जो है वो वो अगर अच्छे से बता पाते हैं तो तो ठीक है, लेकिन अगर किसी वजह से एमएससीआई ने डिसाइड किया कि अब ये कंपनी रेपुटेड नहीं रही है, अच्छी क्वालिटी की नहीं रही है, और उसने उसमें से पैसा खींचा, तो इनका प्राइस, Adani शेयर्स का प्राइस बहुत नीचे जा सकता है, मतलब बहुत स्ट्रांगली गिर सकता है अगर ऐसा होता है तो, क्योंकि एमएससीआई का खुद का इन्वेस्टमेंट होता है और एमएससीआई के इन्वेस्टमेंट्स को देख के और भी बहुत सारे लोग हैं जो एक्टिव या पैसिव तरीके से उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये एक जो है ये बहुत बड़ा रिस्क है इंडियन मार्केट के लिए। एमएससीआई के अलावा दूसरा जो रिस्क है वो है कि अगर इनका एफपीओ नहीं भरता है, इवन प्राइस ड्रॉप करके और एफपीओ एक्सटेंड करने के बाद भी, वो भी मैंने वीडियो में डिस्कस किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो अगर एफपीओ नहीं भरता है तो वो भी एक मार्केट के लिए बहुत सेंटीमेंट नेगेटिव हो सकता है। तो ये दूसरी रिस्क है और उसकी वजह से जो है LIC के इन्वेस्टमेंट्स भी घटेंगे, बैंक्स को भी थोड़ी रिस्क आएगी। तो बैंकों के और LIC के शेयर भी अगर एफपीओ नहीं भरता है तो नीचे गिर सकते हैं। एमएससीआई का इशू होता है तो भी बैंकों के और LIC के शेयर नीचे गिर सकते हैं। और तीसरा जो जो मेजर रिस्क है वो है कि अभी हमारा एक तारीख को बजट आने वाला है। अगर बजट में कुछ भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के बारे में बोला जा रहा है कि शायद कुछ पॉसिबिलिटी है कि वो उसमें कुछ चेंज करें, तो अगर बजट मार्केट के लिए नेगेटिव हुआ तो इस सारे जो नेगेटिव सेंटीमेंट चल रहा है उसमें वो आग में घी का काम करेगा। तो ये तीन जो हैं ये मेजर रिस्क हैं जो LIC और इंडियन बैंकिंग सिस्टम के ऊपर Adani की वजह से आ सकते हैं। तो आप इन पे जो है नज़र रखिए और अगर आपको ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करना है तो अपने एडवाइज़र से बात करके ध्यान से कीजिए। That's it guys, I hope ये एनालिसिस आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप दीजिए। Bye bye.